नाइन्थ डे की इस idioms and phrases की क्लास में मैं पवन आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं और आगे बढ़ते हैं हम बिना वक्त गवाए उन पांचों idioms को सीखने के लिए। लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको बता दें idioms and phrases की चल रही है सीरीज यहां पे, जिसमें हम पर डे पांच नई idioms सीखते हैं जो हमेशा परीक्षा में पूछी जाती हैं, अक्सर परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। अब आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, idioms and phrases आती है कि नहीं आती? आती है। याद नहीं होती ना? बिल्कुल नहीं होती। लेकिन हम ऐसी Technique का प्रयोग करके आपको सिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि आपको याद हो। देखो, मैक्सिमम की मैं कोशिश करता हूं कि आपको याद हो जाए, कुछ आपको याद करनी पड़ सकती है, कुछ आपको याद करनी है, मैक्सिमम मैं अपनी Technique से सिखा दूंगा आपको। बढ़ते हैं आज की idioms की तरफ। That is throw down the glove. Throw down, throw मतलब फेंक दो, डाउन मतलब नीचे, ग्लव मतलब ग्लव्स। ग्लव्स होते हैं ना जो हाथों में पहनते हैं ठंडी में, ये ग्लव्स को नीचे फेंक दो। अच्छा ये बताओ, ग्लव्स को नीचे फेंक देने का मतलब क्या हो सकता है? मान लो कि आप किसी ऐसी जगह पे हो, ऐसी स्थिति में हो, अक्सर कहा जाता है कि ग्लव्स को लगा के ही कोई काम करना चाहिए। आप कोई भी चीज को छू रहे हो, वो कैसी है कैसी नहीं है, उसका स्किन पर क्या असर पड़ सकता है, ये हार्मफुल हो सकता है, तो ग्लव्स को लगा के काम करना चाहिए। आपने अक्सर देखा होगा जो डॉक्टर्स होते हैं वो अक्सर ग्लव्स का प्रयोग करते हैं, कैसा भी डॉक्टर हो बट अक्सर ग्लव्स का प्रयोग करते हैं क्योंकि उनको पता है उसकी वैल्यू। ग्लव्स लगाना बहुत जरूरी है, ग्लव्स लगा के ही कोई काम करना चाहिए। बट अगर कोई ग्लव्स को उतार के फेंक दिया, इसका मतलब क्या है? वो रिस्क लेने के लिए तैयार हो गया, चुनौती दे रहा है वो कि मैंने उतार दिया ग्लव्स, अब हो जाए जो होना है। यानी जैसे कोरोना के समय में आप इसको याद रखो, कोरोना के समय में क्या था? ग्लव्स लगाना, डॉक्टरों के लिए ग्लव्स लगाना, मास्क लगाना, एवरीथिंग वाज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर कोई डॉक्टर ग्लव्स को फेंक करके पेशेंट का इलाज करे तो डायरेक्ट कोरोना को चुनौती दे रहा था कि नहीं दे रहा था? बोलो, दे रहा था ना। तो हाँ, throw the, throw down the gloves का मतलब होगा चुनौती देना, to challenge, to invite someone to fight with you. किसी को अपने साथ इनवाइट करना ना फाइट करने के लिए, चैलेंज कर रहे हो किसी को, तो आपको ग्लव्स उतारने पड़ते हैं। ग्लव्स उतार के फेंक दिया, आ हो जाए दो हाथ। तो he threw down the glove and waited for the response. उसने ग्लव्स उतार के फेंक दिया, इसका मतलब उसने चुनौती दे दिया और अब रिस्पॉन्स का इंतजार कर रहा था क्या कोई कोई रिस्पॉन्स देगा। ठीक, याद रहेगी। आगे बढ़ते हैं। मैं man of straw, man of straw, straw का मतलब होता है तिनका, तिनके का आदमी। अच्छा बताओ, ये जो तिनका होता है, ये तिनका कितना मजबूत होता है?
इधर हवा चली इधर उड़ जाएगा, उधर हवा चली उधर उड़ जाएगा। इसकी कोई अपनी वैल्यू होती है? कैरेक्टरलेस होता है तिनका, जिधर देखा उधर ही उड़ गया, मतलब जिधर चाहा उधर उड़ गया, जिधर हवा आई उधर उड़ गया, जिधर सुंदरता दिखी उधर कोई है भागा जा रहा है। तो इसका मतलब है वो मैन ऑफ स्ट्रा है, कैरेक्टरलेस है। और अब मैन ऑफ स्ट्रा को ही हम लोग और क्या कहते हैं पता है? स्ट्रा मतलब तिनका, तिनके का आदमी। तिनका कमजोर होता है कि नहीं होता? उसकी कोई वैल्यू, कोई मजबूती, कुछ स्ट्रांगनेस, बिल्कुल कमजोर होता है तिनका। तो तिनके का आदमी क्या माना जाएगा? बहुत मजबूत नहीं, कमजोर व्यक्ति माना जाएगा, कमजोर विचार वाला व्यक्ति। मैंने पहले बता दिया, कैरेक्टरलेस, कमजोर विचार वाला, कमजोर व्यक्ति। कैरेक्टरलेस क्यों है? क्योंकि तिनकों की तरह इधर से उधर, उधर से इधर, हर तरफ उड़ रहा है। इधर देखो उधर, जिधर देखो उधर, उधर ही मुंह मार रहा है। इसका मतलब है उसका कैरेक्टरलेस है, उसका विचार घटिया है, तो कमजोर, a weak person having no substance. He looked powerful but he is the man of straw. वो मजबूत दिखता है, पावरफुल दिखता है, लेकिन वास्तव में वो क्या है? कमजोर व्यक्ति है, कमजोर विचार वाला इंसान है, वो कैरेक्टरलेस है, मैन ऑफ स्ट्रा है। ओके, आगे बढ़ते हैं। व्हाइट एलिफेंट, व्हाइट एलिफेंट। अच्छा, आप देखे हो अक्सर व्हाइट एलिफेंट? यहां तो नहीं दिखती इंडिया में अपने। अब व्हाइट एलिफेंट की आप सोचो, अपने यहां आ भी जाए व्हाइट एलिफेंट, तो क्या एलिफेंट के जो काम होते हैं वो कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। तो व्हाइट एलिफेंट को माना जाता है बहुत कीमती, क्योंकि वो व्हाइट एलिफेंट है, यहां मिलती नहीं है, अपने यहां मिलती नहीं है ना, तो बहुत क्या है, कीमती है, क्योंकि जो चीज नहीं मिलती वो कीमती हो जाती है। लेकिन अगर कोई उसको ले ही लेगा उस व्हाइट एलिफेंट को, बहुत कीमती, तो किसी काम की होगी? बताओ, कोई काम की होगी? कोई काम की नहीं। व्हाइट एलिफेंट है, वो कुछ काम भी नहीं करवा सकते, गंदी हो जाएगी, शोभा खराब हो जाएगी, इतनी कीमती है, उसका यूज नहीं, उससे काम नहीं है ना। तो इसलिए ऐसी कोई भी चीज जो बहुत कीमती हो लेकिन बिना काम की हो, तो वो क्या होगी? बेकार होगी ना। तो व्हाइट एलिफेंट का मतलब होता है कीमती परंतु व्यर्थ, a costly and useless thing. Costly तो है बट यूजलेस है, किसी काम की नहीं है। व्हाइट एलिफेंट होती है वो, ठीक। तो इसीलिए बनाया गया कीमती परंतु व्यर्थ। The costly unused machinery became a white elephant in the factory. कोई फैक्ट्री लगी है, उस फैक्ट्री में कोई बहुत कीमती मशीन लाई और अनयूज्ड, आज तक यूज नहीं की गई, तो वो क्या है? व्हाइट एलिफेंट तो है ना, कीमती तो है बट काम की नहीं आई, तो व्यर्थ है। तो कीमती परंतु व्यर्थ। नेक्स्ट idiom है अंडर अ क्लाउड।
अंडर आ क्लाउड, क्लाउड मतलब बादल, अंडर मतलब बादलों के पीछे, नीचे, ठीक, बादलों के नीचे। अब समझ लो बादल के पीछे, थोड़ा सा समझो, समझौता करना पड़ेगा। अंडर अ क्लाउड, बादल के पीछे। अच्छा, कोई चीज बादलों में हो, बादलों में छुपी हो, बादलों के पीछे हो, बादलों के नीचे हो, तो क्या आपको लगता है वो पूरी तरह से साफ साफ दिखेगी? आई होप कि मुझे तो बिल्कुल नहीं दिख सकती, क्योंकि बादल के पीछे तो सूर्य, ओ, चांद भी छिप जाता है, सूर्य भी छिप जाता है। तो बादलों से कोई भी चीज दिखती है तो वो धुंधली दिखती है, और धुंधली दिखेगी तो हमें संदेह होगा, डाउट होगा, है भी कि नहीं है। इसी को तो संदेह कहते हैं ना, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, डाउट है बस। तो अगर कोई चीज क्लाउड के अंदर है, बादलों के अंदर है, तो इसका मतलब है डाउट हमें है। और अगर कोई ऐसा है इंसान है जिसको आप डाउट के अंतर्गत रखते हो, संदेह के घेरे में रखते हो, तो इसका मतलब है अंडर अ क्लाउड आपने रखा है उसको। अंडर सस्पिशन बोलते हैं, संदेह के घेरे में बोलते हैं अंडर अ क्लाउड का मतलब। The clerk is not dismissed but he is under cloud. Clerk का मतलब कुछ ऐसा घटना घटी है, कुछ हुआ है, इसमें क्लर्क को डिसमिस तो नहीं किया गया, लेकिन संदेह उसी के ऊपर है, अंडर अ क्लाउड है, धुंधला है, मतलब अभी जो मामला है उसके ऊपर का वो धुंधला है, हल्का फुल्का लग रहा है बट पूरी तरह से नहीं लग रहा है। बादल के पीछे कोई चीज होता है तो हल्का फुल्का लगता है बट पूरी तरह से नहीं लगता। सूर्य को देख लो, चांद को देख लो, बादल के पीछे छिप जाते हैं तो हल्का हल्का दिखते हैं, पूरी तरह से नहीं दिखते। तो अगर कोई घटना, कोई चीज हुई है, वो किसी इंसान के ऊपर अप्लाई हो रही है, हल्का हल्का दिख रही है, पूरी तरह से नहीं दिख रही है, मतलब संदेह के घेरे में है, ठीक है, अंडर सस्पिशन होता है। नेक्स्ट है last, shake off. Shake off का क्या मतलब होगा? शेक का मतलब होता है हिलाना, ठीक। तो कोई चीज जो मुझे हिला दी, कोई ऐसी घटना जो मुझे हिला दी, शेक कर दी, लेकिन हिला तो दी वो, फिर भी मैं उसको ऑफ कर दिया। ऑफ का मतलब समझो, ऑफ, ओ एफ एफ को साइड में रखो, ऑफ समझो। ऑफ का मतलब क्या, हमने कोई चीज को बंद कर दिया ना, बोलते ना स्विच ऑफ कर दो, ऑफ कर दो, ऑन कर दो, off on off on, off का मतलब बंद कर दो। कोई चीज थी जो मुझे हिला तो दी, लेकिन अभी मैं उसको बंद कर दिया। अच्छा, कोई चीज को बंद कर दे तो वो मुझे फिर वो क्या, वो यूज में आ रही है, नहीं आ रही है। तो मुझे घटना तो हिला दी थी, लेकिन उस घटना का मैंने कभी दोबारा मतलब मेरे जहन में जिक्र भी नहीं आया, यूज भी नहीं आया। तो ऐसी कोई भी घटना जो मुझे हिला तो दी थी लेकिन मैंने उसको ऑफ कर दिया, इसका मतलब है मैं उसको क्या हो गया, मैं उससे भूल गया। तो शेक ऑफ का मतलब होता है भूलना, फॉरगेट। जैसे for years I could not shake off the memory of the accident scene that unfolded before me. ऐसे ही मेरे साथ एक घटना घटी थी, मैं कहीं से आ रहा था रात में, तो हमारे सामने एक ऐसी घटना घटी थी, उसमें एक्सीडेंट हुआ था एक आदमी का, बहुत भयानक ये सारी चीजें फूट गई थी उसकी।
और everything was coming out. After sometimes we call ambulance and police and they handle the situation, but that accident shake me, हिला दिया था। वेरी वेरी वेरी, मतलब डोंट रिमेंबर दैट, बहुत ही दर्दनाक थी। लेकिन उस घटना ने मुझे क्या दिया, हिला दिया था। और उस घटना को आज तक मैं ऑफ नहीं कर सका। मतलब सेक तो करा लेकिन ऑफ नहीं कर सका, तो मैं भुला नहीं सका। बट अगर कोई चीज आपको सेक तो कर दी लेकिन आप ऑफ कर दिए, इसका मतलब आप उसको क्या किए, भुला दिए। तो ठीक, याद रखना माय डियर, हमें लगता है कि हमने आपको समझाया, हमने आपको सिखाया और आपको समझ में आया, हंड्रेड परसेंट आया होगा। आया है नहीं आया है कमेंट करके बताओ, और भी बेहतर तरीके से अपना आ, समझाने का प्रयास कर सकते हैं। लेकिन आपको बता दें, आपके लिए English Depo चैनल महत्वपूर्ण है, होने वाला है। आपने वीडियो से समझ गए होंगे। यहां पे संपूर्ण इंग्लिश को आपको ऐसे वंडरफुल वे में सिखाई जाएगी। ऐसा सीखो कभी ना भूलो, नेवर फॉरगेटिंग Technique का ही प्रयोग किया जाएगा जिससे आपको आसान लगे आपकी इंग्लिश। सो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो, डेली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे, इसके लिए भी नोटिफिकेशन बेल प्रेस कर लेना। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय बाय। लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट थोड़ी सी शेयर कर दो और एक लाइक कर दो। Thank you so much.